आप सब करमी काफी ज्यादा होती जा रही है और बहुत मुश्किल हो गया बाहर धूप में निकलना लेकिन चलें अपना आज नेक्स ट्रॉपिक स्टार्ट करते हैं और मज़ी की बाद यह हमारे चिप्टर के लास्ट ट्रॉपिक है फाइनली हमारा चिप्टर खतम होने लग इन फोर चेन अफन एको सिस्टम किसी बी इको सिस्टम की जो फूर चेने फोर्चेन क्या था जो connection अब त्विन ट्रॉफिक क्लेवल्स ठीक हम धिफ्रेन डिफिल्फिक लेवल्स चीदिक हैं प्रोडियुसर्स नेक्स्स्ट मेर अब दिफिल्फिक्ट टैप स्ट्रिमिर के तो these are the different trophic levels, 1st trophic level, 2nd trophic level, 3rd trophic level, तो अब इस in trophic levels के अंदर food किस तरह से energy flow कर रही है, सबसे पहले तो basic source of energy that is solid energy, sun, sun के सिरफ 1% energy को plants capture करते हैं, producers capture करते हैं, बाकी 99% energy कहां जाती है, यह जो है evaporate कर दिती है water को, इसके इलावा soil को heat करने में help करती है, और plus कुछ जो है reflect back कर जाती है, तो सिरफ 1% energy contract करता है producers, अब producers जो energy बनाएंगे that will be 100%, लेकिन जब यह energy next trophic level पर जाएगी, मतलब जब consumers और producers को खाएंगे, तो सारी के सारी energy next trophic level पर नहीं गई, बलके सिरफ 10% energy next trophic level पर जाएगी, बाकी energy dissipate होगी, lost होगी, अब consumer को कौन next trophic level है, decomposer, वो decompose करेंगे, तो वहाँ पर भी क्या होगा energy lost होगी, और सिरफ 1% energy next trophic level तक गई, तो इन तीनों लेवल पर energy क्या हो रही है, energy lost हो रही, energy dissipate हो रही है, so this is how energy moves from one trophic level to other level, क्या होता है कि basically जैसे वो एक trophic level से दूसरे trophic level पर move करती है, तो in the form of heat कुछ energy dissipate हो जाती है, waste हो जाती है, सो अपसो स्टोरेंट आप लोगो इस chapter समझ लगा होगा, अगर आप लोगों कुछ मेरे से पोच्छन है तो आप लोग मेरे से questions कर सकते हैं, अलाफ इस स्टोरेंट्स अपना ख्याल लखेगा और अच्छा अच्छा पढ़ें मश्टकन है कर दो दो कर दो झाल झाल